हाँ तो भाई जुसका तुम्हें था इंतजार पता चली गया मेरे यार सलमान खान की अगली फिल्म कब कौन सी और कितने में बनेगी जिससे बाकी लोगों की बुरी तरह जलेगी ना तो करन जहर के साथ वापसी होगी और नाहीं वार टू में टाइगर बन के सीक्रेट एंट्री होगी रेस फ्रेंचाइज का पार्ट फोर गलती से भी ये गलती कभी नहीं होगी सल्मान खान सिर्मा वापस आएगा उसी स्टाइल में जिसने उनका कमबाक कराया था पूरे 15 साल पहले जब सल्मान खान बॉलिवुड में most wanted हो गए थे इस बार announcement official है, खुद भाई जान ने दिया है बहुत सालों से लोगों को जो गलत फहमी हो गई थी उसको एकदम दूर कर दिया है इड बॉलिवुड में सिर्फ और सुफ सल्मान खान की थी है और हमेशा रहेगी तो बस अगले साल इड दोहजार पचीस पर सल्मान खान कमबाक लोडिंग है सर जबरदस्ट नियूज यह है कि सल्मान खान की वापसी उनके करियर में अभी तक बनने वाली सबसे महंगी फिल्म के साथ होगी जिसमें 4-5 बॉलिवुड फिल्म है बन के खतम स्पाई उनिवर्स जिसको बॉलिवुड का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट बोला जाता है उसकी सबसे महंगी फिल्म पठादम जितनी दो मूवीज बन जाएंगी सल्मान खान कमबाक में एक दो तीन नहीं पूरे 400 करोड का प्रोजेक्ट तयार है सर सोचो जिस फिल्म से प्रॉफिट बनाने के लिए 600 करोड बॉक्स ओफिस कलेक्शन करना पड़ेगा इतना बड़ा रिस्क लेने की हिम्मत कहां से आई जवाब सिर्फ एक है दस सल्मान खान फाक्टर मास का असली बाप जो थेयर्टर को स्टेडियम में बदल सकता है प्रड्यूसर वही हैं जिन्होंने सल्मान के साथ किक मार के बॉक्स ओफिस को फार दिया था यहां पे कंफ्यूस बिल्कुल मत होना किक टू नहीं बनने वाली है यह सल्मान खान नाडियर्ड वाला कोलाबरेशन से जादा एक डिरेक्टर के इशारों पे नाचने वाला प्रोजेक्ट होगा क्योंकि कुर्सी पर वो बैठे हैं जिनको देखकर आमिर खान भी सब कुछ भूल गए थे गजनी जैसा lifetime experience क्रियेट करने वाले AR मुर्गदॉस चार साल बाद film इंडस्री में लौट रहे हैं माने एक नहीं टोटल दो कमबाक्स होने वाले हैं हाथो मुद्धे की बाद सल्मान खान के सच्चे फांस का एक लौता सबसे बड़ा टेंशन कहीं फिर से डिरेक्टर सिर्फ नाम का तो नहीं होगा जबकि काम खुद भाईजान करेंगे जी बिल्कुल नहीं AR मुर्गदॉस को फ्री हैंड मलने वाला है इस नई आक्शन थ्रिलर में ये वो शर्थ है जिसके बाद इस फिल्म को शुरू करने का डिसीजन लिया गया है सल्मान खान टोटली कटपुटली बनने वाले हैं जैसा डिरेक्टर बोलेंगे वो करना पड़ेगा अपना दिमाग नहीं लगाना सिर्फ हाथ पर दबाके है चलाना फॉर रेफरेंस आप एक्सपेक्ट कर सकते हो जैसे डिरेक्टर एक्टली ने शारुख खान स्टार्डम को एक नया जन दिया था ना बड़ी स्क्रीन पर आक्शन हीरो बनाके उससे एक लेवल उपर जाके स्क्रीन प्रेजन का इस्तिमाल करने वाले हैं बॉलिवुट की सबसे बड़ी मास फिल्म बनाने के लिए भारत का नाम सुनके ज़्यादा खुश नहीं होंगे सल्मान खान फैंस लेकिन उस फिल्म में एक ट्रीज जो बढ़िया की वो थी सल्मान खान ग्रेब बियर्ड ट्रांस्फोरमेशन कुछ वैसा ही पारफुल लुक एंड टाइम लाइन के साथ इस नहीं फिल्म को प्रेजन किया जा सकता है माने एक ही फिल्म में तीन सल्मान बचपन, जवानी और पापा, सीनियर सल्लू भाई अभी देखो कुछ ऐसा कनफर्म नहीं है, लेकिन आइडिया यही है कि फिल्म जबर्दस तभी बनेगी जब सल्मान खान के सामने टक्कर का कोई विलन खड़ा होगा और चुकि इस फिल्म को एक पान इंडिया लेवल पे रिलीस करना है, तो साउथ फिल्म इंडस्ट्री से किसी बड़े आक्टर को अप्रोच किया जाएगा, पॉर शूर 100% रामा एंड जो फिल्म बन रही है बॉलिवुड में, देखा उसको कैसे हाइप मिल गया, जैसे ही उसके साथ रॉकिंग स्टार यश का नाम जोड़ गया बस कुछ वैसा ही काम करना चाहते हैं सल्मान खान की नई फिल्म के मेकर्स, यशी होंगे ये पका नहीं है, लेकिन जो होगा वो किसी ने सोचा नहीं होगा तब ही फिल्म का एक्सपेक्टेड बजट अभी से 400 करोर बताया जा रहा है क्योंकि स्टार कास बहुत सॉलिड होगी और उतनी ही सॉलिड इन बड़े अक्टर्स की फीज भी होगी सोचो जब अल्मूस्ट 200 करोर में बनने वाली रेस 3 के साथ सलमान खान 300 करोर बॉक्स ओफिस ला सकते हैं तो 400 करोर में बनने वाली एक सही सलामत फिल्म जिसमें सलमान खान के एक्शन अपतार को अगर 50% भी सही से इस्तवाल कर लिया तो वो बॉक्स ओफिस के साथ क्या करे पास या फर फेल, कॉमेंट सेक्शन खुला है, जल्दी जल्दी पधारिये, बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो, या फर कुछ शिकायत करनी हो, तो मैं आपको इंस्टेग्राम पर भी मिल जाओंगी, वरना थोड़ा सा इंदिजार करिये, मिलूँगी आपसे अगले वी सरफ हो थो तुम है, लुक झाले टीजिए, टाज करनी हो, यह भी जाद जसे वीज़ा हो, सकतू आपसे टीक जने पर लाकी बधाहले वीज़ारे करिए सभोड़ाय जाल्साप़ा मैं तो तो speaking, कριश है आपको, स्रह जाया हो जाल्सान जाप झाबसे करिभाद रहा chocolate,